Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कोरोना का कहर जारी, 12 मरीज की मौत से हड़कंप। Jharkhand में 2617 नए मरीज मिले हैं, जो Ranchi से 809, पूर्वी सिंहभूम 525, बोकारो 135, धनबाद 135, dumka 118, सरायकेला खरसावां 111, पश्चिमी सिंहभूम 108, देवघर 91, गोड्डा 82, कोडरमा 78, सिमडेगा 73, पलामू 69, चतरा 61, साहिबगंज 40, गुमला 29, पाकुड़ 27, हजारीबाग 25, लोहरदगा 21, रामगढ़ 17, जामताड़ा 15, गिरिडीह 14, गढ़वा 12, लातेहार 12, खूंटी से 10 मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में सैंतीस सौ उनहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सत्ताईस हजार चार सौ पच्चीस है। Jharkhand में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: Ranchi ग्यारह हजार तीन सौ छियासठ, पूर्वी सिंहभूम सत्तावन सौ अड़तालीस, बोकारो सात सौ चौबीस, हजारीबाग अठारह सौ पैंतीस, धनबाद चार सौ अठासी, रामगढ़ छः सौ बानवे, पश्चिमी सिंहभूम चार सौ नब्बे, कोडरमा चार सौ बहत्तर, पलामू नौ सौ चार, देवघर पाँच सौ बानवे, गुमला तीन सौ अठारह, गिरिडीह एक सौ अठारह, खूंटी तीन सौ अठासी, सिमडेगा दो सौ नौ, लातेहार दो सौ पाँच, सरायकेला खरसावां पाँच सौ उनहत्तर, गढ़वा दो सौ इकहत्तर, लोहरदगा दो सौ बयासी, चतरा छः सौ छियासी, गोड्डा पाँच सौ उनतीस, dumka चार सौ बयालीस, जामताड़ा एक सौ बासठ, साहिबगंज एक सौ तैंतीस, पाकुड़ से एक सौ उनहत्तर। भाकपा माओवादियों का 27 जनवरी को बिहार Jharkhand बंद का ऐलान। भाकपा माओवादियों ने 27 जनवरी को बिहार और Jharkhand बंद रखने का आह्वान किया है। बता दें Bihar Jharkhand special area committee ने विज्ञप्ति जारी कर इसकी घोषणा की है। पोलित ब्यूरो सदस्य सह पूर्व रीजनल ब्यूरो के सचिव किशन दा 77 वर्षीय और उनकी पत्नी शीला को राजनीतिक बंदी का दर्जा देने व बिना शर्त रिहा करने को बंद बुलाया है। बता दें 21 से 26 जनवरी तक माओवादियों ने दोनों राज्यों में प्रतिरोध सप्ताह मनाने की भी बात कही है। भाकपा माओवादियों की मांग है कि पोलित ब्यूरो सदस्य सह पूर्व रीजनल ब्यूरो के सचिव किशन दा और उनकी पत्नी शीला को बेहतर स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराई जाए, साथ ही दोनों माओवादी नेताओं की बिना शर्त रिहाई हो। Jharkhand में एमआरपी से अधिक मूल्य पर बिकेगा शराब। Jharkhand सरकार की ओर से शराब की नई बिक्री के लिए छत्तीसगढ़ से कंसल्टेंसी को बहाल करने के निर्णय का विरोध करते हुए Jharkhand खुदरा शराब विक्रेता संघ द्वारा मुख्यमंत्री से मामले में हस्तक्षेप करने का आग्रह किया। बता दें Jharkhand खुदरा शराब विक्रेता संघ का कहना है कि Jharkhand में वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए शराब की नई बिक्री के लिए छत्तीसगढ़ से कंसल्टेंसी को बहाल करने का निर्णय अव्यवहारिक एवं समय से परे है। बता दें बुधवार को Jharkhand खुदरा शराब विक्रेता संघ के अध्यक्ष सुबोध जायसवाल ने कहा कि सरकार हमारे अधिकार को छीन रही है, जो उचित नहीं है।
Jharkhand के तेरह अनुसूचित जिलों में निकाला गया नियुक्ति का विज्ञापन रद्द। तेरह अनुसूचित जिलों में जिला स्तरीय पदों की नियुक्ति के संबंध में जारी पूर्व के संकल्प को वापस ले लिया गया है। बता दें, कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग ने हाई कोर्ट के आदेश के आलोक में उक्त संकल्प को निरस्त कर दिया है। साथ ही कहा गया है कि जिला स्तर के समूह ख और राजपत्रित समूह ग और समूह घ पदों पर नियुक्तियों में संबंधित जिले के स्थानीय निवासियों को प्राथमिकता देने संबंधित कार्मिक संकल्प को तत्काल प्रभाव से वापस लिया जाता है। बता दें, इससे पहले ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों के मामले में संकल्प वापस लिया जा चुका है। अब अनुसूचित जिलों से संबंधित संकल्प को भी वापस ले लिया गया है। इसके साथ ही समूह ख और राजपत्रित समूह ग और समूह घ के पदों पर नियुक्ति के लिए वैसी प्रतियोगिता परीक्षाओं से संबंधित सभी विज्ञापन निरस्त कर दिए गए हैं, जो कार्मिक विभाग के पूर्व के संकल्प के आलोक में जारी हुए थे और जिसमें नियुक्ति पत्र जारी नहीं हुई है। आदिम जनजाति समुदाय के मरीजों को बाइक एंबुलेंस की सुविधा के लिए होगा ऐप लॉन्च। Jharkhand में आदिम जनजाति समुदाय के लिए बाइक एंबुलेंस योजना स्वीकृत होगा। यह बता दें, बुधवार को इसकी जानकारी देते हुए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि Jharkhand के विभिन्न जिलों में आदिम जनजाति के लगभग पचहत्तर हजार परिवार हैं। ग्रामीण इलाकों में सुविधाएँ और संपर्क व्यवस्था सुदृढ़ नहीं रहने के कारण गंभीर बीमारियों से पीड़ित आदिम जनजाति समुदाय के लोग, खासकर गर्भवती महिलाओं और बुजुर्गों को त्वरित अस्पताल पहुंचाना मुश्किल हो जाता है। इसे देखते हुए यह योजना शुरू की गई है। मंत्री के अनुसार जिलों में उपायुक्त के निर्देश पर इसका संचालन किया जाएगा। प्रत्येक बाइक एंबुलेंस में जीपीएस सिस्टम स्थापित किया जाएगा ताकि उसकी निगरानी हो सके। इसके लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान Jharkhand ऐप लॉन्च करेगा। Jharkhand सरकार दीपिका को 45 लाख, कोमोलिका और अंकिता को 20-20 लाख रुपए देगी। अंतर्राष्ट्रीय महिला तीरंदाज दीपिका कुमारी, कोमोलिका बारी व अंकिता भगत को Jharkhand सरकार नगद पुरस्कार देगी। इसके साथ ही कोच पूर्णिमा महतो को भी 12 लाख रुपए नगद दिया जाएगा। बता दें, पिछले साल जुलाई में पेरिस में आयोजित तीरंदाजी विश्व कप में दीपिका ने तीन स्वर्ण पदक जीते थे, जबकि दीपिका के साथ कोमोलिका व अंकिता ने टीम इवेंट में स्वर्ण पर कब्जा जमाया था। खिलाड़ियों के इस प्रदर्शन के बाद Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने दीपिका कुमारी को 50 लाख, अंकिता और कोमोलिका को 20-20 लाख तथा कोच पूर्णिमा महतो को 12 लाख रुपए नकद देने की घोषणा की थी। लालजी यादव के भाई का आरोप, 10 लाख देने पर भैया को थानेदार बना देते। पलामू के नवा बाजार के निलंबित थानेदार लालजी यादव की मौत मामले में पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर सीआईडी ने प्रारंभिक जांच शुरू कर दी है। सीआईडी के एडीजी प्रशांत सिंह ने सीआईडी के डीएसपी जेपीएन चौधरी के नेतृत्व में जांच टीम का गठन किया है। बता दें, जांच टीम में तीन इंस्पेक्टर भी शामिल किए गए हैं। टीम को 48 घंटे के भीतर प्रारंभिक रिपोर्ट सौंपने का भी निर्देश दिया गया है।
मौसम विभाग के अनुसार राजधानी Ranchi सहित राज्य के मौसम में अचानक बदलाव होने से कनकनी बढ़ने लगी है। बता दें, सर्द हवाओं ने लोगों को घरों में कैद कर दिया है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के अनुसार अगले 24 घंटे में न्यूनतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। धीरे धीरे दो से चार डिग्री तापमान में बढ़ोतरी हो सकती है। बता दें, अगले तीन दिनों के दौरान Jharkhand में सुबह में हल्के से मध्य दर्ज की कोहरा या धुंध देखी जा सकती है। वहीं 21 जनवरी तक सुबह में कोहरा या धुंध के बाद आसमान पूरी तरह साफ रहेगा। सुबह में ठंड लगेगी, मगर धूप निकलने से दिन भर में ठंड से राहत मिलेगी। योग्य स्टूडेंट को Jharkhand सरकार दे रही एक लाख रुपए प्रोत्साहन राशि। Jharkhand सरकार ने संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा मुख्य परीक्षा तथा साक्षात्कार की तैयारी के लिए अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों को एक एक लाख रुपए प्रोत्साहन राशि के तौर पर देने का निर्णय लिया है। बता दें, प्रारंभिक परीक्षा उत्तीर्ण कर चुके इस श्रेणी के अभ्यर्थियों को इस योजना का लाभ मिलना है, लेकिन राज्य सरकार को इसके लिए योग्य अभ्यर्थी ही नहीं मिल रहे हैं। एनआईए की दबिश से टेरर फंडिंग पर लगाम, 560 करोड़ रुपए बचे। Jharkhand के चतरा के टंडवा स्थित सीसीएल के अम्रपाली एवं मगध कोल परियोजनाओं में टेरर फंडिंग मामले में राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने ताबड़तोड़ कार्रवाई की तो सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड की लॉटरी लग गई। बता दें, टेंडर फंडिंग के नाम पर ऊंची कीमत पर कोयला ढुलाई का ठेका लेने वाले व देने वाले में कई सलाखों तक पहुंच गए हैं। नतीजा यह हुआ कि ट्रांसपोर्टिंग कास्ट पूर्व के मुकाबले काफ़ी कम हो गया। करीब अढ़ाई साल के भीतर इस मद में सीसीएल के 560 करोड़ रुपए बच गए। सुधा डेयरी के लापता इंजीनियर 27 दिन बाद बस स्टैंड से बरामद। सुधा डेयरी के लापता इंजीनियर सुजीत कुमार को 27 दिन बाद पुलिस ने कांटा टोली खादगड़ा बस स्टैंड से बुधवार को सकुशल बरामद कर लिया है। बता दें, धुरवा पुलिस ने इंजीनियर से पूछताछ की। उसने बताया कि वह घरेलू समस्या के कारण डिप्रेशन में थे, इस वजह से वह किसी को बताए बिना गायब हो गए थे। उसने बताया कि वह 22 दिसंबर को पहले रामगढ़ के गोला में थे। पेट्रोल सब्सिडी योजना के तहत डाटा एंट्री तेज करे Ranchi उपायुक्त। पेट्रोल सब्सिडी योजना को लेकर Ranchi उपायुक्त छवि रंजन लगातार समीक्षा कर रहे हैं। बता दें, ज़्यादा से ज़्यादा पात्र लोगों की पोर्टल पर एंट्री हो सके, इसके लिए उन्होंने पदाधिकारियों को मिशन मोड में काम करने का निर्देश दिया है। वह बुधवार को इस योजना की समीक्षा कर रहे थे। बता दें, जिले के शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्र में पेट्रोल सब्सिडी योजना के लाभ के लिए अब तक पात्र लोगों की एंट्री की समीक्षा करते हुए उपायुक्त ने और तेज गति से कार्य करने का निर्देश दिया। कोचिंग खोलने की मांग। कोचिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रदेश सचिव रितेश सिंह ने बुधवार को राज्यपाल रमेश बैस को ज्ञापन सौंपकर कोचिंग संस्थाओं की आर्थिक एवं मानसिक स्थिति से अवगत कराया। उन्होंने 50 प्रतिशत क्षमता के साथ कोचिंग संस्थाओं को पुनः खुलवाने को लेकर सरकार से बात करने का आग्रह भी किया। बता दें, उन्होंने बताया कि पिछले लगभग दो वर्ष से कोरोना के कारण शिक्षा क्षेत्र को सर्वाधिक नुकसान उठाना पड़ा है। प्रशासन के आदेश से स्कूल एवं कोचिंग संस्थानों को अधिकांश समय के लिए बंद करना पड़ा है।
136 आवासीय विद्यालय के इक्कीस हजार छात्रों को टैब देगी सरकार। मुख्यमंत्री hemant सोरेन की अध्यक्षता में बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में कुल इक्यावन प्रस्ताव पर मुहर लगाई गई है। बता दें, सरकार कल्याण विभाग के 136 आवासीय विद्यालयों के छात्रों को ऑनलाइन क्लास के लिए टैब देगी। कुल इक्कीस हजार छात्रों को टैब दिया जाएगा। कल्याण व स्वास्थ्य विभाग के आयुष चिकित्सकों की सेवानिवृत्ति की उम्र भी पैंसठ वर्ष होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। Thank you.